राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो अगला वीडियो आएगा वो आप तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स, कल धनतेरस है, कल 10 नवंबर है और हम सभी कल धनतेरस का त्यौहार मनाते हैं। हमारा जो धनतेरस का पर्व है, ये पाँच दिन के हमारे पर्व होते हैं। धनतेरस से शुरू हो जाते हैं। धनतेरस, नरक चतुर्दशी और दिवाली, उसके बाद में होता है परवा गोवर्धन पूजन और फिर होता है भाई दूज। तो ये पाँच दिन के हमारे त्यौहार शुरू हो जाते हैं कल से, धनतेरस से। तो फ्रेंड्स, धनतेरस पर ख़रीदारी करने का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। तो मैं आज उस पर चर्चा करना चाहती हूँ कि हमें क्या चीज़ें खरीदनी चाहिए धनतेरस पर और क्या चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि क्या नहीं खरीदनी चाहिए, वो चीज़ों पर पहले मैं चर्चा करना चाहती हूँ। हमें धारदार चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए, जैसे कैंची है, चाकू है, ये सब चीज़ें हमें नहीं खरीदनी चाहिए। दूसरी, हमें कांच की चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए, चीनी मिट्टी के बर्तन नहीं खरीदनी चाहिए, प्लास्टिक के बर्तन नहीं खरीदनी चाहिए इस दिन। और दूसरा, हमें लोहा नहीं खरीदना चाहिए, लोहे की भी चीज़ें हमें नहीं लेनी चाहिए फ्रेंड्स। और हमें लेना क्या चाहिए इस पर भी हम चर्चा करते हैं फ्रेंड्स। आजकल लोगों ने बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा बड़ा चढ़ा दिया है कि नहीं हमें सोने या चांदी के ही खरीदनी है। मतलब लोग कर रहता है ना कि नहीं सोने चांदी नहीं खरीदे तो कुछ नहीं खरीदा धनतेरस, ऐसा कुछ नहीं है। आपको माँ लक्ष्मी जी की कृपा पानी है तो आप कुछ नहीं, बस दस रुपए का धनिया ही ला सकते हैं। वो भी धनिया, सूखा धनिया जो होता है ना, जो मसाले, खड़े मसाले, सूखा धनिया लेके आइए। और कुछ नहीं लाना तो ओनली धनिया ले आइए, माता रानी आप पर प्रसन्न हो जाएंगी माँ लक्ष्मी। और माता लक्ष्मी को धनिया का भोग लगाइए। आप, मैं बता दूं क्या क्या आप ला सकते हैं धनतेरस वाले दिन। देखिए फ्रेंड्स, आप पीतल या तांबे की कोई भी धातु, कोई भी वस्तु लेके आ सकते हैं। जैसे ज़रूरी नहीं कि बड़ा सा ही चीज़ लेके आना है, कोई भी छोटी एक पीतल की चम्मच ही लेके आ सकते हैं, या पीतल की कटोरी लेके आ सकते हैं, या पीतल का दिया भी ला सकते हैं, या तांबे का दिया या तांबे की कटोरी, कोई, कोई तांबे का कोई भी चीज़ आप ला सकते हैं, ठीक है। पीतल है, तांबा है, अगर आपके पास है सुविधा तो आप चांदी की चीज़ें ला सकते हैं, चांदी का सिक्का ला सकते हैं, या गणेश लक्ष्मी ला सकते हैं। फ्रेंड्स, इस दिन हमें गणेश लक्ष्मी भी ज़रूर लाने चाहिए अपने घर में, क्योंकि धनतेरस वाले दिन हम गणेश लक्ष्मी लेके आए मिट्टी के, और उसके बाद में उनका ही पूजन हमें दिवाली पर करना चाहिए। फ्रेंड्स, तांबे या पीतल या सोने या चांदी की कोई भी धातु हम ला सकते हैं। और दूसरा, हमें झाड़ू ज़रूर लानी चाहिए। हमें झाड़ू ला के, हमें झाड़ू लक्ष्मी का प्रतीक होती है फ्रेंड्स। हमें अब झाड़ू को कभी भी लात नहीं मारनी चाहिए और अगर गलती से भी लात लग जाती है झाड़ू को तो हमेशा उसको पैर छूना चाहिए, क्योंकि झाड़ू लक्ष्मी का प्रतीक होती है फ्रेंड्स। आप झाड़ू लेके आइए, आप कौड़ी लेके आइए और दूसरा नमक लेके आइए धनतेरस वाले दिन, और धनिया ज़रूर लेके आइए दोस्तों, बहुत ज़रूरी है धनिया। माता लक्ष्मी को बहुत ही आ, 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 मतलब उनको प्रसन्नता होती है जब उनको कोई भोग लगाता है, उनको बहुत पसंद है माँ लक्ष्मी को धनिया का भोग लगाना चाहिए। तो जैसे कोई चीज़ हम नहीं है, हमारे पास उतनी सुविधा नहीं है कि हम सोना खरीदें, चांदी खरीदें, महंगे महंगे आभूषण खरीदें, तो कुछ नहीं तो आप झाड़ू और धनिया तो ज़रूरी अपने घर में लेके आइए धनतेरस वाले दिन। फ्रेंड्स, आजकल लोगों ने कुछ ज़्यादा ही बड़ा चढ़ा दिया है, नहीं सोना चांदी ये वो कुछ नहीं, आप नहीं है कुछ भी, कुछ भी नहीं लाना है, बस दस रुपए की धनिया लेके आइए अपने घर में, जो माँ लक्ष्मी उससे ही प्रसन्न हो जाएंगी फ्रेंड्स। तो मैंने कहा कि चलिए आज मैं इसी पर वीडियो एक बना लेती हूँ। फ्रेंड्स, अगर हमारी जानकारी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा फ्रेंड्स। और आप सभी को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं और दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। हमारे जो पांचों पर्व हैं इन सभी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। और राधे राधे, खुश रहिए, दिवाली मनाइए, खुशियों से भरा ये त्यौहार अपनों के बीच में। और उन सभी लोगों का भी थोड़ा ध्यान रखिए जो आपके आसपास है, उनको भी मिठाइयाँ खिलाइए, उनकी भी हैप्पी वाली दिवाली करिए दोस्तों। और जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो पहला वीडियो बनाया था सर्वप्रथम, उस पर मेरी चर्चा आपने सुनी होगी कि जो हमारे भाई रोड के किनारे लगाए रहते हैं दीपक और जो भी सामान बेचते, उनसे भी दिवाली की शॉपिंग हमें ज़रूर करनी चाहिए ताकि उनके भी घरों में खुशियों वाली दिवाली आए। फ्रेंड्स, आजकल इतना चलन हो गया है, हम ऑनलाइन शॉपिंग कर लेते हैं, हम मॉलों में चले जाते हैं, उनकी दुकानदारी पर बहुत असर पड़ा है दोस्तों। तो हम सबका कर्तव्य बनता है कि उनके भी घर में हैप्पी वाली दिवाली हो। फ्रेंड्स, बात अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा friends. Radhe Radhe, happy Diwali all of you.